हेलो एवरीवन, स्वागत करते हैं आपका अपने यूट्यूब चैनल Code Kar Lo पर। आज सोल्व करेंगे GFG की प्रॉब्लम ऑफ the day. तो मीडियम लेवल की अच्छी प्रॉब्लम है, ठीक है। सबसे पहले इसकी स्टेटमेंट पढ़ेंगे, फिर इसके प्रोज देखेंगे, इसको करेंगे दोनों लैंग्वेज में कोड। तो स्टेटमेंट देखते हैं जी अपने पास क्या करी है। Given an unsorted array of integers and a target T A R, ठीक है। Determine the number of subarrays whose element sum up to the target value. मतलब टोटल कितने भी मेरे पास सब एरे ऐसे हैं जिनका सम टारगेट टी आर के इक्वल बनता है, वो मेरे को बताने हैं जी। बिल्कुल सिंपल सा काम है, ठीक है। अभी क्या करते हैं, इस वाले एग्जांपल को यहीं पर देख लेते हैं, ठीक है। इस वाले एग्जांपल को व्हाइट बोर्ड पर लेके चल लेंगे। एग्जांपल देखते हैं जी अपने पास, हमें कहा है माइनस दस बनना चाहिए। चलो जी, दस प्लस दो कितना हुआ जी, ट्वेल्व, ठीक है। माइनस दो कर दिया, फिर हो गया अपना टेन, उसमें से माइनस ट्वेंटी कर दिया, मतलब यहाँ तक का जो समय वो बना माइनस टेन। एक तो हुआ ये आंसर, ठीक है। दूसरा देखो जी, दो माइनस दो जीरो, फिर माइनस ट्वेंटी, फिर प्लस टेन करोगे, ये भी माइनस टेन बन जाएगा, ठीक है। तो ये भी हुआ एक आंसर, एक हुआ माइनस ट्वेंटी और प्लस टेन का, ठीक है। तो तीन आपके पास सब एरे ऐसे हुए जिनका सम माइनस टेन बन रहा है। इस वाले एग्जांपल को व्हाइट बोर्ड पर लेकर चलते हैं, ठीक है। वहां पर देखें क्या अप्रोच यूज कर सकते हैं। अभी व्हाइट बोर्ड की तरफ चलते हैं जी। हमारे पास जो एग्जांपल है वो है जी वन फोर, उसके बाद है जी अपने पास ट्वेंटी थ्री टेन फाइव, है ना। टारगेट हमें क्या दिया है, आपको बनाना है जी तैंतीस, ठीक है। अब देखो आपके पास ये सब एरे भी आंसर में हो सकता है, ये सब एरे भी हो सकता है, ऐसा कुछ यहाँ से भी हो सकता है, ठीक है। तो आपको सिंपल सा क्या करना है, जो सिंपल अपनी ब्रूट फोर्स अप्रोच बनती है वो क्या बनती है कि यहाँ से शुरू करो, ठीक है, सम करते जाओ, सम करते जाओ, सम करते जाओ, ठीक है। अगर कहीं पर भी तैंतीस बनता है तो उसको अपना आंसर में ले लो, आंसर को प्लस प्लस कर दो, जितनी बार भी तैंतीस बनेगा। फिर यहाँ से शुरू करो, सम करते जाओ, जितनी बार तैंतीस बनेगा उसको आंसर में ले लो, ठीक है। तो उसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आएगी वो आएगी ओ ऑफ एन स्क्वायर। दो लूप हम यूज़ कर रहे होंगे, लेकिन हमें कहा है कि आपको ओ ऑफ एन में करना है, लेकिन आप स्पेस यूज़ कर सकते हो। उसमें हम स्पेस यूज़ नहीं कर रहे होंगे, लेकिन हमें कहा भाई आप स्पेस यूज़ करो लेकिन टाइम को कम करो, ठीक है। अब देखो वो कैसे करेंगे, ठीक है। अब तैंतीस सबसे पहले देखते हैं आंसर बन कैसे रहा है, ठीक है। एक चार पाँच हो गया, फिर पच्चीस हो गया जी, ठीक है, फिर अट्ठाईस, फिर अड़तीस, ठीक है, फिर अपने पास हो गया तैंतालीस। एक बार चेक कर लेते हैं, पाँच पच्चीस अट्ठाईस अड़तीस, ठीक है, कहीं पर भी तैंतीस ही नहीं बना सिंपल ट्रेवर्सल में, ठीक है। मतलब तैंतीस कहीं बीच में बन रहा होगा, शुरू वाले से इंक्लूड करके नहीं बन रहा है, ठीक है। तो बीच में कहाँ पर बन रहा है एक बार देखते हैं आंसर में, बीस तीन, अच्छा ये बन रहा है भाई तैंतीस, ठीक है। अब इसको मैं बीच में से निकालना है भाई वो ले, लेकिन ट्रेवल्सल सिंगल ही करनी है, ठीक है। तो वो देख सकते हैं कैसे करेंगे। अब अब मेरे को पता है कि यहाँ तक का मेरा जो आंसर है वो तैंतीस बन रहा है, ठीक है। इसका मतलब ट्रेवर्स करते करते मेरे को दस तक तो आना पड़ेगा। चलो भाई ट्रेवर्स करते हुए दस तक आते हैं, एक चार पाँच पच्चीस अट्ठाईस अड़तीस, यहाँ तक का सम मेरे पास बना अड़तीस, ठीक है। जो मेरे को सम चाहिए वो क्या चाहिए, तैंतीस, ठीक है। अब मेरे को कैसे पता चलेगा कि हाँ ये जो यहाँ तक का अड़तीस सम बना है उसमें तैंतीस सम भी एग्जिस्ट करता है या नहीं, वो मैं कैसे पता लगा सकता हूँ। देखो अड़तीस माइनस तैंतीस कितना होगा जी, पाँच। अगर इसमें पाँच सम एग्जिस्ट करता है, जितना मैंने अभी तक ट्रेवर्सल किया है, अगर उस पाँच वाले पोर्शन को मैं अलग कर दूँ, बाकी बचा हुआ पोर्शन कितना होगा? बचा हुआ पोर्शन होगा तैंतीस का। कैसे देखो, पाँच सम बनता है क्या? देखो ये बनता है पाँच सम, ठीक है, बाकी बचा हुआ कितना बचेगा? तैंतीस। तो मतलब मेरे को कहीं ना कहीं कोई इंडिकेशन रखनी पड़ेगी या कहीं ना कहीं मेरे को स्टोर करके रखना पड़ेगा कि अभी तक क्या क्या सम मेरा इसमें बन चुका है। बिल्कुल सिंपल सी बात, ठीक है, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन बन चुका है अपना। भी देखो हम क्या कर रहे होंगे, हम आई जी वन पर, ठीक है, एक मैप ले लेंगे, इसमें सिर्फ सम स्टोर करेंगे, ठीक है। वन पर आए, कह दिया कि भाई हाँ वन सम एग्जिस्ट करता है एक बार। आगे चले, सम बन गया मेरा क्या पाँच, हम कहेंगे पाँच सम एग्जिस्ट करता है जी एक बार। आगे चले, मेरा सम हो गया पच्चीस, हम कहेंगे पच्चीस एग्जिस्ट करता है जी एक बार। आगे चले, हम कहेंगे सम हुआ अट्ठाईस, कहेंगे एग्जिस्ट करता है जी एक बार। हम चले आगे, ठीक है, अभी जहाँ पर मेरा आंसर आ रहा है सिर्फ वहाँ तक जा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद मेरा अड़तीस हुआ एक बार। और हर बार हम क्या कर रहे होंगे, हर बार हम चेक कर रहे होंगे क्या मैप के अंदर जो सम अभी तक बना है मतलब अड़तीस माइनस जो मेरे को चाहिए तैंतीस, क्या वो एग्जिस्ट करता है मैप के अंदर? क्या भाई पाँच एग्जिस्ट करता है? हाँ भाई करता है। और उसकी वैल्यू क्या है? उसकी वैल्यू तो वन है, ठीक है। इसका मतलब पाँच जो मैप के अंदर एग्जिस्ट करता है वो एक बार एग्जिस्ट करता है। तो आंसर में मैं क्या करूँगा, एक प्लस कर दूंगा ये, ठीक है। इसका मतलब मेरा क्या है कि जहाँ तक पाँच आ रहा है, पाँच मेरा यहाँ तक आ रहा था, उसके बाद का जो भी है उस सारे का सम क्या है तैंतीस। तो बिल्कुल सिंपल सा ये काम कर रहे होंगे, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि चलते चलते पूरा ही सम, जैसे कि हमारा पहले एग्जाम्पल में बना था, जैसे दस दो बारह, फिर होया दस, फिर यहाँ तक का, मतलब अभी तक का जो सम हुआ है वो ही मेरे पास माइनस टाइम मतलब टारगेट के इक्वल हो चुका है, तो वो भी हम कंडीशन लगा सकते हैं। इफ अगर ऐसा हो जाए कि सम इक्वल इक्वल हो जाए टारगेट के, तो भी क्या कर दो आंसर प्लस प्लस, ठीक है। वरना ऐसा हो जाए कि सम माइनस टारगेट, मैप के अंदर जो भी इसकी वैल्यू पड़ी है, मतलब हो सकता था पाँच की वैल्यू यहाँ पर दो पड़ी हो, पाँच दो बार आ चुका हो, तो जितनी बार भी पाँच आ चुका है उससे लेके आगे तक का सब है जहाँ पर हम अभी फिलहाल खड़े हैं, ठीक है, जहाँ तक कम सम कर चुके हैं, वो मेरे पास सारों का सम क्या होगा टारगेट के इक्वल। तो जो भी मैप के अंदर उसकी वैल्यू होगी, उस वैल्यू सम माइनस टारगेट की जो वैल्यू होगी उसको, जैसे यहाँ पर वन थी या दो जो भी हो, वो हमें आंसर में प्लस कर देनी है, ठीक है। तो सिंपल सा ये काम कर रहे होंगे। इसका टाइम और स्पेस क्या लगेगा, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इसकी लगेगी ओ ऑफ एन, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी लगेगी ओ ऑफ एन, ठीक है। अभी चलते हैं, करते हैं इसको C प्लस प्लस में कोड। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले तो अनऑर्डर्ड मैप, ठीक है, इंट इंट टाइप का बना लिया जी। एक हम ले लेंगे आंसर, जो मेरा फाइनल आंसर होगा, एक ले लेंगे सम, जो मेरे पास करंट सम चल रहा होगा, जहाँ पर भी मैं एलिमेंट हूँ वहाँ तक का सम, ठीक है। For int x from array, ठीक है जी, sum plus equal to x, sum में एरे का एलिमेंट का सम करते चल रहे हैं, ठीक है। अगर ऐसा होता है इफ सम इक्वल इक्वल हो जाता है टारगेट के, तो तो सिंपल आंसर प्लस प्लस, ठीक है। अगर ऐसा होता है एम एम के अंदर सम माइनस टारगेट की कुछ वैल्यू पड़ी हुई है, तो आंसर में जो भी उसकी वैल्यू पड़ी हुई है, ठीक है, एम एम के अंदर सम माइनस टारगेट की वो प्लस कर दीजिए, और एम एम के अंदर जो अभी करंट सम है उसकी एंट्री भी कर दीजिए। यहाँ पर रिटर्न कर दिया आंसर, ठीक है, बिल्कुल छोटा सा कोड है। ए आई ऑप्टिमाइज भी इसको करा लेंगे, ठीक है, एक बार पहले रन कर लेते हैं इसको, ठीक है, देख लेते हैं क्या कुछ चल रहा है, नहीं चल रहा, ठीक है, एक बार इसको करते हैं सबमिट और इसको कर लेते हैं कॉपी, ठीक है, और लेकर चलेंगे इसको चैट जीपीटी की तरफ, देखते हैं कुछ करता है नहीं, ठीक है, चलते हैं अभी चैट जीपीटी की तरफ। इसको कहते हैं ऑप्टिमाइज दिस कोड, है ना। चलो जी देखते हैं क्या करता है ये, ठीक है, अनऑर्डर मैप लिया, आंसर लिया, इफ आंसर, ठीक है, हम डॉट फाइंड चेक, ठीक है, वो हम भी वही काम कर रहे हैं भाई, है ना। Avoid implicit conversion to bool in the, अच्छा हम डायरेक्ट ये कर रहे हैं, ये कह रहा है कि ऐसे M M not equal to, ठीक है, फाइंड वाला मेथड लगाऊँगा, तो वो ये कह रहा है कि हमारा अपने आप, जो C प्लस प्लस है वो अपने आप बुल में कन्वर्ट कर लेता है, ठीक है, वो कह रहा है उसको अवॉइड करो। चलो जी, और क्या कह रहा है, ठीक है, इसको ओके कर लेते हैं एक बार। Avoid unnecessary lookup using find prevent unnecessary map lookup और इंसर्शन, ठीक है, क्लैरिटी एंड, ठीक है, तो कर सकते हैं काम, इसको कर लेते हैं कॉपी, ठीक है, यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर इसको कर लेते हैं जी पेस्ट, अभी रन कर लेते हैं, ठीक है, ठीक है जी, इसको करते हैं सबमिट और चलते हैं अपना Java Code की तरफ, जैसे ही सबमिट, ठीक है, ये वो सबमिट, चलते हैं Java Code की तरफ। तो यहाँ पर भी जी मैप बना लेते हैं, इंटीजर कॉमा इंटीजर, ठीक है, I T G R integer M M equal to new hash map बन गया जी। एक आंसर ले लेते हैं, एक सम ले लेते हैं, और इन टेक्स्ट फ्रॉम एरे, ठीक है जी, sum plus equal to x, if sum equal equal target तो आंसर प्लस प्लस, ठीक है, if M M dot get sum minus target is not equal to null, मतलब वो प्रेजेंट है, ठीक है, तो answer plus equal to M M dot get, ठीक है, M M dot get sum minus target हो गया जी। अब एम एम डॉट पुट, उसमें सम को पुट भी तो करना है, ठीक है, सम की वैल्यू क्या पुट करनी है, एम एम डॉट गेट और डिफॉल्ट। ऐसा भी हो सकता है कि सम उसमें पहले से प्रेजेंट ही ना हो, ठीक है, अभी तक उसकी कोई वैल्यू ना हो, अगर कुछ प्रेजेंट है तो हम उसकी वैल्यू ले लेंगे, ठीक है, अगर वो प्रेजेंट नहीं है तो हम उसकी वैल्यू जीरो कंसिडर करके उसमें प्लस वन कर देंगे, सिंपल सी बात, ठीक है। तो पहली बार जब वो आएगा तो उसकी वैल्यू वन पुट हो जाएगी, अगर वो तीसरी चौथी बार आता है तो जो जितनी भी बार वो आ चुका होगा पहले वो वैल्यू आ जाएगी, इसमें वन प्लस हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, return R E T U R N answer, ठीक है। अब एक बार इसको रन करके देख लेते हैं जी क्या कुछ सीन है, ठीक है जी, आ, सही चल रहा है ना। एक बार इसको करते हैं सबमिट। हो गया, दोनों कोड का लिंक और अपना Linkedin Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चाहो तो वहाँ जाकर भी आप कनेक्ट कर सकते हो। किसी प्रकार का डाउट कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, वीडियो अच्छी लगे लाइक सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मिलते हैं आपसे अपनी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।